Namaskar, मैं Pooja Bhartiya. हम पढ़ रहे थे समायोजनाओं के बारे में, अर्थात Adjustments के बारे में। Adjustments में हमने थोड़ी सी samayojanaye पढ़ ली थी, उनको डिटेल में समझ लिया था, एंट्रीज़ के बारे में जान लिया था। उसके बाद भी काफ़ी Adjustments अभी बची हैं, जिनमें से थोड़ी Adjustments के बारे में हम आज पढ़ेंगे। तो चलिए start करते हैं आज का। तो उपार्जित आय या एक्रूड इनकम वो इनकम होती है जो हमने अर्न तो कर ली होती, कमा तो ली होती है, लेकिन हमको ये अभी रिसीव नहीं हुई होती है। ठीक है, मतलब हमें प्राप्त नहीं हुई है, लेकिन ये हमें प्राप्त होनी है, भविष्य में होगी। तो इसके लिए हम फाइनल अकाउंट बनाते टाइम पे एंट्री कर लेते हैं, क्योंकि इसको हमने रिसीव नहीं किया है इसलिए इसकी एंट्री नहीं हुई होती है। तो समायोजना में अगर ये दिया होता है तो हम इसकी एंट्री करते हैं, यानी कि इसको ऐड कर लेते हैं। इसको हम पी एंड एल यानी कि लाभ हानि खाते में जो भी इसकी रकम लिखी होती है उसमें ऐड कर लेते हैं। मतलब कुछ ना कुछ तो लिखा होगा ना वहाँ पे, उस रकम में हम इसको ऐड कर लेते हैं। ठीक है, जैसे सपोज़ इंटरेस्ट है, किसी चीज़ पर हमें इंटरेस्ट मिला है या कमीशन मिला है, हमें कोई कमीशन मिला, ठीक है, कमीशन में हमने अर्न तो कर लिया कमीशन, लेकिन वो हमें अभी प्राप्त नहीं हुआ है, तो कुछ कमीशन तो हमें प्राप्त हुआ होगा। ठीक, जैसे पाँच सौ रुपये का कमीशन है, जिनमें से सौ रुपये का हमने अर्न तो कर लिया है लेकिन रिसीव नहीं हुआ है, बाकी के चार सौ रुपये हमें रिसीव हो चुके हैं, तो वो चार सौ रुपये उसमें लिखे हुए होंगे, लेकिन वो सौ रुपये नहीं लिखे होंगे क्योंकि वो भी अर्न तो हो गए थे लेकिन रिसीव नहीं हुए थे, तो उसमें हम इसको ऐड करके लिखेंगे। ठीक है, ये आएगा हमारी, क्योंकि ये आय है, आय जितनी भी होती है वो हमारी क्रेडिट साइड में रहती है, तो पी एंड एल में हमें इसको लिखना है तो पी एंड एल के क्रेडिट साइड में ये आएगा। ठीक है, ये हमारा व्यक्तिगत खाता होता है, ये हमारा व्यक्तिगत खाता है। तो ये हमारा व्यक्तिगत खाता है यानी कि पर्सनल अकाउंट है, और इसको हम बैलेंस शीट में भी दिखाते हैं। जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था, जितनी भी हमारी Samayojanayen होती हैं उनको हम कम से कम दो जगह ज़रूर दिखाते हैं, अगर वो तलपट के बाहर यानी कि ट्रायल बैलेंस के बाहर दे रखी होती है तो। ठीक है, तो अगर ये बाहर दे रखी है तो इसको तलपट सॉरी चिट्ठे में भी दिखाएंगे यानी कि बैलेंस शीट में भी दिखाएंगे, और साथ ही हम इसको अपने पी एंड एल में भी दिखा रहे हैं, जो कि मैंने भी आपको बताया ही। पी एंड एल में हम इसको यानी कि लाभ हानि खाते में जब हम इसको लिखेंगे तो ये लाभ हानि खाता के क्रेडिट साइड में लिखा जाएगा, क्रेडिट यानी कि धनी, ठीक है, पी एंड एल अकाउंट। और साथ में ये बैलेंस शीट में आएगा यानी कि चिट्ठा, आर्थिक चिट्ठा, आर्थिक चिट्ठा में ये संपत्ति पक्ष में जाता है। ठीक है, आर्थिक चिट्ठा यानी कि बैलेंस शीट, इसमें ये असेट्स में जाएगा। तो जो हमारी अक्रूड इनकम है वो हमारा व्यक्तिगत खाता है, एक चीज़ ये। दूसरी चीज़, लाभ हानि खाते में जब हम इसको लिखते हैं तो इसे क्रेडिट करते हैं, क्रेडिट में जो भी इसकी अमाउंट होती है उसमें हम इसको ऐड करके दिखाते हैं।
और अगर कोई अमाउंट नहीं है, हमने कमीशन हमें मिला है लेकिन बिल्कुल ही नहीं लिखा गया है, तो भी हम इसे पी एंड एल में ही दिखाएंगे, तो किसी चीज़ में ऐड करके नहीं दिखाएंगे, डायरेक्ट लिखा देंगे, ठीक है। साथ ही उसको हम चिट्ठे में लिखेंगे, यानी कि बैलेंस शीट में इसके हम एसेट्स यानी कि संपत्ति पक्ष में लिखते हैं। अब इसके अलावा एक और चीज़ आती है, अगर तलपट के अंदर ही ये समायोजना दे रखी है तो ठीक है, तो एक्रूड इनकम करके ही लिखी होगी, या मतलब इनकम में उस इनकम का नाम लिखा होगा जिससे ये रिलेट कर रही है, तो उसको उस कंडीशन में जब ये तलपट के अंदर दे रखी है तो हम इसको केवल बैलेंस शीट में लिखेंगे, बाकी लाभ हानि में नहीं लिखेंगे, ठीक है। तो अगर यह तलपट में है तो केवल बैलेंस शीट में लिखेंगे, ठीक है। अगर ये केवल तलपट, अगर ये तलपट में दे रखा है यानी कि ट्रायल बैलेंस में दे रखा है तो हम इसे केवल बैलेंस शीट में दिखाएंगे, पी एंड एल में नहीं दिखाएंगे। लेकिन अगर समायोजनाओं में दे रखा है यानी कि ट्रायल बैलेंस के बाहर, तो हम इसे अपने पी एंड एल में भी दिखाएंगे उस अमाउंट से में ऐड करके जिससे ये रिलेट कर रही है, और साथ ही इसे बैलेंस शीट में असेट साइड में दिखाएंगे, ठीक है। अब असेट साइड में वो अमाउंट पहले से नहीं लिखी होगी, ये पी एंड एल में लिखी होगी तो हमने ऐड कर दिया। लेकिन जब हम बैलेंस शीट, बैलेंस शीट में लिखेंगे असेट साइड में, तो वहाँ ये पहले से नहीं लिखी होगी, हम इसे डायरेक्ट लिखेंगे वहाँ, ठीक है। इसकी एंट्री देख लेते हैं। तो जब हम इसकी जर्नल में एंट्री करेंगे तो हम जर्नल में इसकी ये एंट्री करेंगे कि accrued income account debit to concern income account, या फिर उपार्जित आय खाता ऋणी संबंधित आय खाते से, ठीक है, सॉरी संबंधित आय खाते का। तो ये हमारी जर्नल में एंट्रीज हो जाएंगी इसकी, जो कि हमारी एडजस्टमेंट की एंट्री है, ठीक है। अब इसके बाद हम विपरीत प्रविष्टि पढ़ते हैं। देखो, जब हम, मैंने पिछले video में भी बताया था कि जब हम नए साल के दोबारा से अकाउंट start करते हैं तो इसको क्लोज करते हैं। इसको क्लोज करने के लिए हम इसकी विपरीत यानी कि रिवर्स एंट्री करते हैं। रिवर्स एंट्री में ये बिल्कुल अपोजिट हो जाएगी, concern income account debit to accrued income हो जाएगा। एक्रूड इनकम का नाम हम लिख देंगे जो भी है, ठीक है। तो ये हमारी रिवर्स एंट्री हो जाएगी। ये चीज़ मुझे लगता है क्लियर हुई होगी। इसको लाभ हानि खाते में कैसे लिखना है? लाभ हानि खाते के, लाभ हानि खाते में दो पक्ष होंगे, है ना, एक होगा डेबिट साइड, एक होगा क्रेडिट साइड। क्रेडिट साइड में हमने कहीं पे लिख रखा होगा, सपोज कमीशन है तो, अ, बाय कमीशन लिखा होगा, ठीक है। कमीशन में हम इसको ऐड कर देंगे, एक्रूड कमीशन। यहाँ पे जो भी अमाउंट आएगी उसमें हम इसको ऐड कर लेंगे, और ऐड करने के बाद यहाँ लाइन खींचकर जो भी यहाँ अमाउंट का कॉलम होता है उसमें फिर इसकी अमाउंट यहाँ लिखी जाएगी, ठीक है। इस तरीके से हम इसको लिखेंगे। I think ये समझ में आ गया होगा। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, एक्रूड इनकम के बाद अनएक्रूड इनकम की तरफ बढ़ते हैं, इसके अपोजिट, ठीक है। इसको मैं हटा देती हूँ यहाँ से।
तो ये जो अनुपार्जित आय है ये हमारी एक्रूड इनकम यानी कि उपार्जित आय के एकदम अपोजिट होती है। एक्रूड इनकम में क्या होता है कि हमने धन को कमा तो लिया होता है लेकिन वो धन हमें प्राप्त नहीं हुआ होता है, है ना। यहाँ पर क्या होता है, हमने प्राप्त पहले से ही कर लिया होता है और इसकी सेवाएं हमको आगे भुगतान करनी होती हैं। तो ये एक तरह से हमको एडवांस में प्राप्त पेमेंट होता है किसी भी सेवा का या किसी भी प्रोडक्ट का जो हमको अभी देना है, ठीक है। तो I think ये क्लियर हुआ होगा कि अनुपार्जित आय क्या होती है। इसको हम अनअर्न्ड इनकम भी कहते हैं क्योंकि हमने इसको अर्न नहीं किया है, ठीक है। या फिर हम इसको कह सकते हैं रिसीव्ड इन एडवांस, ठीक, क्योंकि हमने इसको पहले से ही प्राप्त कर लिया है। जो रुपए हैं उनको तो हम धन को हमने पहले से प्राप्त कर लिया है, लेकिन अभी सेवाएं अभी हमने प्रदान नहीं करनी है, प्रोडक्ट अभी हमने नहीं दिया है अपना, ठीक है। जैसे सपोज किराया है, हमें किराया पहले से भुगतान मिल गया है किराए का, ठीक है। हमने अपने एक रूम को किराए पर उठाया और उसका भुगतान जिसको भी हमने उठाया उसने हमें पहले ही भुगतान कर दिया उस किराए का, लेकिन अभी उस रूम में वो रहने के लिए उसने अपना सामान नहीं रखा है, तो ये हमें एडवांस में पेमेंट हो गई ना। बिल्कुल यही है हमारा अनुपार्जित आय। अभी क्योंकि एक्रूड का बिल्कुल अपोजिट है, मैंने आपको बताया, तो इसमें बाकी सब कुछ भी बिल्कुल अपोजिट करेंगे, इसकी एंट्री भी एकदम अपोजिट हो जाएगी, ठीक है। जैसे एक्रूड इनकम में हमने क्या किया था, एक्रूड इनकम को हमने डेबिट किया था, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, अनएक्रूड को क्रेडिट कर देंगे, ठीक। कंसर्न इनकम को हमने क्रेडिट किया था एक्रूड इनकम में, तो यहाँ अनएक्रूड की बात कर रहे हैं तो क्या करेंगे, कंसर्न इनकम को डेबिट कर देंगे। तो हमारी जो एंट्री बनेगी वो बनेगी concern income account debit to unaccrued income या फिर अनअर्न्ड इनकम, ठीक है। और इसको मैंने आपको बता ही दिया, लाभ हानि खाता यानी कि पी एंड एल अकाउंट की क्रेडिट साइड में जो भी इसकी अमाउंट होती है उसमें से हम इसको लेस करके दिखाते हैं, घटा कर दिखाते हैं, ठीक है। इसको हम लाभ हानि खाते के लाभ हानि खाते के क्रेडिट साइड में, वो भी हम क्रेडिट साइड में दिखा रहे थे एक्रूड इनकम, लेकिन वो हम ऐड करके दिखा रहे थे, इसको हम माइनस करके दिखाएंगे, ठीक है। क्रेडिट साइड में हम इसको माइनस करके दिखाएंगे, यहाँ मैं माइनस का साइन इसीलिए लगा दे रही हूँ। क्रेडिट यानी कि धनी, पी एंड एल के क्रेडिट साइड में हम इसको जो भी इसकी इनकम है जो इससे रिलेट कर रही है, जिससे ये रिलेट कर रही है, उसमें से हम इसको लेस करके दिखाएंगे, घटा कर दिखाएंगे, सब्ट्रैक्ट करके दिखाएंगे, ठीक है। और दूसरी चीज़ हम इसको चिट्ठे में भी दिखाएंगे, है ना, तो हम इसको चिट्ठे में दायित्व पक्ष में दिखाते हैं, यानी कि लायबिलिटीज़ में, ठीक है। चिट्ठा यानी कि बैलेंस शीट, बैलेंस शीट के लायबिलिटीज साइड में हम इसको दिखाते हैं। दो जगह मैंने आपको बताया। और अगर ये केवल तल, सॉरी, अगर ये तलपट में दे रखा है, समायोजनाओं में नहीं दे रखा है, तो केवल बैलेंस शीट में दिखाएंगे दायित्व पक्ष में, यानी कि लायबिलिटीज साइड में, ठीक है। इसकी एंट्री कर लेते हैं एडजस्टमेंट की। एडजस्टमेंट की जो एंट्री रहेगी वो रहेगी concerned income account debit to अनअक्रूड या फिर अनअर्नड इनकम। ठीक है, ये इसकी जर्नल में एंट्री हो जाएगी। जर्नल में एंट्री आपको समझ में आ गई होगी इसको कैसे घटा के लिखना है। जैसे हमने उसको ऐड करके लिखा था, जैसे पी एंड एल अकाउंट हम बना रहे हैं तो पी एंड एल के डेबिट साइड में तो आएगा नहीं, ये क्रेडिट साइड में आएगा। यहाँ हमने सपोज रेंट लिख रखा है, ठीक है, रेंट हमने लिखा है चौबीस सौ रुपये का, हमने जो पहले से ही प्राप्त कर रखा है वो चार सौ रुपये है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर लेस कर देंगे, लेस अनअर्नड रेंट चार सौ रुपये। ठीक है, कितने बचे, दो हज़ार, वो हमारे एक्चुअल अमाउंट में आ जाएंगे, अमाउंट वाले कॉलम में आ जाएंगे। ठीक है, इस तरह से हम इसको दिखाएंगे पी एंड एल में, और जो बैलेंस शीट में हम इसको ट्रांसफर करेंगे तो डायरेक्ट लिख देंगे। ठीक है, अब इसकी भी विपरीत प्रविष्टि करेंगे, यानी कि रिवर्स एंट्री करेंगे। कब, जब हम दोबारा से अकाउंट अपने start करेंगे नेक्स्ट ईयर, इसको अपोजिट कर लेंगे जो भी इसका शेष आता है उससे। ठीक है, तो मुझे लगता है ये भी क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं नई प्रविष्टि की, नए समायोजन की तरफ। इसको मैं हटा देती हूँ यहाँ से। तो नेक्स्ट पढ़ते हैं ह्रास के बारे में। ह्रास या घिसाई या घटौती या अवक्षयण या फिर डेप्रिसिएशन हम इसको बोलते हैं। जब हम व्यापार start करते हैं तो उसमें कुछ मशीनें लगाते हैं ताकि हम व्यापार को अच्छे से उन मशीनों का, मशीनों से कार्य कर सके व्यापार में, है ना। तो वो मशीनें लगाते तो हम इसलिए ही हैं ताकि व्यापार का काम सुचारू रूप से चल सके। लेकिन मशीनें जो होती हैं वो थोड़े टाइम बाद पुरानी हो जाती हैं, है ना। तो कभी-कभी मशीनों में गड़बड़ियाँ भी हो जाती हैं, कभी-कभी नई तरीके की मशीनें आ जाती हैं तो पुरानी वाली मशीनों की वो वैल्यू नहीं रहती है, उनकी वैल्यू में आ, कुछ घटौती हो जाती है, जिसको कि हम डेप्रिसिएशन बोलते हैं। उनके पुराने होने पर उनकी मूल्य में होने वाली कमी या फिर उनकी घिसाई होने पर उनके मूल्य में होने वाली कमी या उस तरीके का कुछ नया आ जाना मार्केट में जिसकी वैल्यू ज़्यादा हो जाती है। क्योंकि देखो जब कुछ नया आ रहा है, क्यों आ रहा है, ताकि पुरानी चीज़ की जो भी कमियाँ हैं उसको दूर किया जा सके, है ना। तो पुरानी चीज़ की वैल्यू तो कम होनी है। तो किसी भी वजह से हमारे व्यापार में जो भी हमने संपत्ति लगाई हुई है स्थायी रूप से, उन संपत्तियों में कोई भी कमी आ जाना, संपत्तियों के मूल्य में कोई भी कमी आ जाना डेप्रिसिएशन कहलाता है, यानी कि ह्रास कहलाता है। ठीक है, ह्रास या फिर घिसाई या घटौती या फिर अवक्षयण या फिर हम इसको इंग्लिश में बोलते हैं डेप्रिसिएशन। डेप्रिसिएशन क्या है ये समझ में आया होगा और इसको हम और भी डिटेल में आगे चल के पढ़ेंगे। फिलहाल हम यहाँ पे समायोजनाओं की बात कर रहे हैं तो समायोजना में हम इसको पढ़ रहे हैं, इसको हम लास्ट में समायोजित करते हैं तो ये समायोजनाओं में ही गिवन होगा, तलपट में नहीं होगा। ठीक है, तो समायोजना में जब ये होगा तो ऑब्वियसली दो जगहों पर आएगा। तो ये लाभ हानि खाते में आता है और साथ ही हमारे चिट्ठे में आता है, ठीक है, पी एंड एल अकाउंट में आएगा और बैलेंस शीट में आएगा। अब क्योंकि ये संपत्ति से रिलेट कर रहा है, मैंने भी आपको बताया जो भी हमारी स्थायी संपत्ति होनी होती है उनके मूल्य में आने वाली जो कमी होती है उसको हम डेप्रिसिएशन कहते हैं। तो ये किससे रिलेट कर रहा है? हमारी संपत्तियों से। तो क्योंकि ये संपत्तियों से संबंधित है तो हम क्या करते हैं, इसको संपत्ति, जिस भी संपत्ति पर ये लग रहा है, यानी कि जिस भी संपत्ति का मूल्य कम हो रहा है, वो गिवन होगा कितना मूल्य कम हो रहा है, ठीक है, वो मूल्य हम उस संपत्ति में से, संपत्ति के मूल्य में से घटा देते हैं। तो चिट्ठे में जब हम इसको लिखेंगे तो क्या करेंगे, संपत्ति में से घटा कर लिखेंगे, ठीक है। और साथ ही मैंने आपको बताया दो जगह आना है तो दूसरी जगह कहाँ आ रहा है, ये पी एंड एल अकाउंट में आ रहा है, यानी कि लाभ हानि खाते में। अब क्योंकि ये हमारा लॉस हो रहा है, लॉस ही तो हो रहा है, मूल्य कम हो रहा है हमारी जो भी संपत्ति है उसका, तो हमारा लॉस है ना। लॉस हमारे जितने भी होते हैं, जितने भी व्यय होते हैं, जितने भी लॉस होते हैं, वो सारे हमारे डेबिट साइड में आते हैं, ठीक है, पी एंड एल के डेबिट साइड में, यानी कि हम इसको लिखेंगे। तो ये कहाँ कहाँ आएगा, एक तो हमारा आएगा लाभ हानि खाते के डेबिट साइड में, यानी कि ऋणी पक्ष में, ठीक है। और, और कहाँ आएगा ये, हमारे चिट्ठे में, संपत्ति में से घटाकर, माइनस का साइन लगा दिया मैंने क्योंकि हम संपत्ति में से इसको घटा रहे हैं, ठीक है। तो ये एक हमारे बैलेंस शीट में आएगा, इसमें हमारी जो भी संपत्ति जिससे ये रिलेट कर रहा है उसमें से घटाकर हम इसको दिखाएंगे, और साथ ही ये लाभानी खाते के ऋणी पक्ष में भी लिखा जाएगा, ठीक है। लिखा इसको जो घटा के लिखना है वो वैसे लिखना है जैसे मैंने आपको बताया था लाभानी खाते में उसको अनएक्रूड इनकम को घटा के लिखना था, है ना, वैसे इसको भी लिखा जाएगा। जैसे हम बैलेंस शीट बना रहे हैं तो बैलेंस शीट में ये हमारा संपत्ति पक्ष होता है, ये लायबिलिटीज होता है। संपत्ति में सपोज मशीन है हमारी, ये दस हज़ार की है और इस पर डेप्रिसिएशन लग रहा है नौ सौ रुपये का, तो हम यहाँ पे लेस करके डेप्रिसिएशन लिख देंगे नौ सौ रुपये और इसको हम घटा के जो यहाँ अमाउंट वाला कॉलम होगा उसमें लिखेंगे, ठीक है। ये आ जाएगा हमारा नौ हज़ार एक सौ, है ना। इस तरीके से हम इसको चिट्ठे में दिखाएंगे। अभी बात करते हैं इसकी जर्नल एंट्री, इसकी इसकी जो जर्नल एंट्री यानी कि एडजस्टमेंट की एंट्री होगी वो क्या होगी, तो वो होगी depreciation account debit to concerned एसेट्स अकाउंट, ठीक है, ये हमारी इसकी एडजस्टमेंट की एंट्री होगी। मेरे ख्याल से डेप्रिसिएशन भी क्लियर हो गया होगा। आगे बढ़ते हैं अशोध्य ऋण के बारे में बात करते हैं। अप्राप्त या अशोध्य ऋण की या बैड डेट्स की, या इसको हम डूबंत ऋण भी बोलते हैं। देखो व्यापारी क्या करता है ना, कभी-कभी उधार विक्रय भी करता है, तो जिस भी व्यक्ति को उसने उधार विक्रय किया होता है वो उसका देनदार हो जाता है, क्योंकि अब उससे उसको रुपए वापस मिलने हैं, देगा वो, है ना, तो वो हमारा क्या हो जाता है, देनदार हो जाता है। लेकिन होता क्या है, कभी-कभी उसके दिवालिया हो जाने से या उसको बहुत ज़्यादा लॉस हो जाने से या कभी-कभी उसकी नीयत ख़राब हो जाने से वो हमको जो उसके ऊपर लोन बन रहा होता है, जो उसके ऊपर ऋण बन रहा होता है, वो हमको वापस नहीं करता है। उसने उधार लिया था ना हमसे, अब वो जो उधार है वो हमको वापस नहीं करता है, तो वो क्या हो जाता है, हमारे लिए बैड डेब्ट्स हो जाते हैं। अब हमको वो भविष्य में मिलना ही नहीं है, हम ये सोच लेते हैं, तो वो हमारे लिए क्या हो गए, बैड डेब्ट्स हो जाते हैं। या फिर तो वो पूरी अमाउंट हो सकता है ना दे, या हो सकता है कुछ अमाउंट दे दे और कुछ अमाउंट ना दे, तो जितनी अमाउंट वो हमको नहीं देता है वो हमारे बैड डेब्ट्स होंगे। जैसे सपोज किसी ने हमसे दस हज़ार रुपये का माल लिया, लेकिन उसमें से उसने हमको छः हज़ार तो चुका दिए, लेकिन बाकी के चार हज़ार नहीं चुकाए और दिवालिया हो गया। अब क्योंकि वो दिवालिया हो गया तो उसकी संपत्ति में जितना भी हमको मिल सकता है वो मिलेगा, और हो सकता है पूरे चार हज़ार का हमको लॉस हो जाए। जो भी स्थिति बनती है, जितने का भी हमारा लॉस बनता है, सपोज चार हज़ार का ही लॉस हुआ, हमको चार हज़ार के चार हज़ार उसने नहीं चुकाए, सिर्फ उसने छः हज़ार चुकाए थे, तो वो चार हज़ार जो है वो हमारे लिए क्या हो जाता है, लॉस हो जाता है। वो हम उसको बोलते हैं बैड डेब्ट्स, यानी कि डूबंत ऋण या फिर अशोध्य ऋण, जिनका हमें भुगतान अब नहीं मिलना है। बैड डेब्ट्स क्या है ये समझ में आए होंगे, ठीक है। इनको क्या करते हैं, देखो देनदारों से ही हमको मिलना होते हैं, तो हम क्या करते हैं लास्ट में एक सूची तैयार करते हैं, एक लिस्ट तैयार करते हैं जो कि हमारे देनदारों यानी कि डेप्टर्स की होती है, और इस लिस्ट में हम ये चेक करते हैं कि हमारा कोई देनदार या हमारा कोई डेटर्स ऐसा तो नहीं है जिससे कि हमको अब वसूली मिलनी ही नहीं है, रुपए मिलेंगे ही नहीं। तो अगर ऐसा कोई देनदार रहता है या उसके कुछ रुपए रहते हैं, उसको हम उसमें से घटा देते हैं। तो बात क्लियर हो गई होगी कि बैड डेब्ट्स क्या होते हैं, डेप्टर्स में से हम इनको लेस करके दिखाते हैं बैलेंस शीट में। डेप्टर्स हमारे देनदार जो होते हैं वो हमारी संपत्ति में आते हैं, ठीक है। तो संपत्ति में डेप्टर्स जहाँ लिखे होंगे उसमें से इसको हम लेस करके दिखाते हैं, घटा कर दिखाते हैं। अब क्योंकि मैंने आपको बताया दो जगह लिखा होना है, तो दूसरी जगह हम इसको लिखते हैं पी एंड एल यानी कि लाभ हानि खाते में, क्योंकि हमारे आय और व्यय से संबंधित है, लाभ और हानि से संबंधित है। हमारा क्या हो रहा है यहाँ पे, लॉस हो रहा है, हानि हो रही है ना, तो ये हमारे लाभ हानि खाते में आते हैं। अभी मैंने आपको बताया थोड़ी देर पहले ही कि लाभ हानि खाते के ऋणी पक्ष में हम सारे लॉसेस, सारे एक्सपेंसेस लिखते हैं, है ना। अब ये क्या है, हमारा लॉस है, तो ये कहाँ जाएगा, ऋणी यानी कि धनी, सॉरी ऋणी यानी कि डेबिट साइड में, ठीक है। तो हम इसको डेबिट साइड में लिख देंगे। अगर ये केव अगर ये तलपट में दे रखा है तो केवल इसको हम पी एंड एल में दिखाएंगे, हम इसको आर्थिक चिट्ठे में देनदारों में से घटाकर नहीं दिखाएंगे क्योंकि पहले हो चुका होगा, क्योंकि हमने इसको ट्रायल बैलेंस में से लिया है, ठीक है। इससे पहले मैंने अभी आपको ह्रास के बारे में बताया था, जो कि हम साल के अंत में ही उसको कैलकुलेट करते हैं। हमेशा वो बैलेंस आपको समायोजना में ही मिलेगा, लेकिन अगर वो भी आपको तलपट में मिल जाता है अगर बाई चांस, तो उसका क्या करोगे आप, तब भी आप यही करोगे। देखो जहां हम एडजस्टमेंट कर रहे हैं वहाँ एडजस्टमेंट हो चुकी है, इसीलिए वो हमको तलपट में दिया गया होता है। तो उसके बाद जो दूसरी जगह बचती है हम उसको वहाँ लिख देते हैं, ठीक है। अब जैसे ह्रास है उसकी एडजस्टमेंट हमको कहाँ करनी है, बैलेंस शीट में तो करनी है। जो भी हमारी संपत्ति का मूल्य कम हो रहा है उसमें से हम उसको घटा के दिखा रहे हैं, वही तो एडजस्टमेंट कर रहे हैं। तो अगर तलपट में दे रखा है तो हम ऐसा नहीं करेंगे। बाकी दूसरी जगह क्या बची, पी एंड एल अकाउंट, तो हम उसको पी एंड एल में लिख देते हैं। ऐसे ही इसमें देखो, ये इसका एडजस्टमेंट हम क्या कर रहे हैं, इसको देनदारों में से यानी कि डेटर्स में से घटा कर दिखा रहे हैं, लेस करके दिखा रहे हैं, ये इसका एडजस्टमेंट हो रहा है। और फिर हम इसको लेके जा रहे हैं पी एंड एल अकाउंट में। तो अगर ये तलपट में दे रखा है, ट्रायल बैलेंस में दे रखा है, तो हम क्या करेंगे, इसका एडजस्टमेंट नहीं करेंगे, डायरेक्ट इसको लिख देंगे। और लिखना कहाँ है फिर हमको पी एंड एल अकाउंट में, ठीक है। तो अगर ये तलपट में दे रखा है तो हम इसको केवल पी एंड एल अकाउंट में लिखेंगे, बैलेंस शीट में से घटाकर नहीं दिखाएंगे देनदारों में से, ठीक है। तो इसको कहाँ कहाँ लिखना है एक बार लिख लेते हैं यहाँ पर। एक तो हम इसे लिख रहे हैं बैलेंस शीट में डेटर्स में से घटाकर, डेटर्स में से हम इसको लेस कर रहे हैं, घटा रहे हैं, माइनस का साइन मैंने लगा दिया इसलिए। और दूसरी चीज़ हम इसको लिख रहे हैं पी एंड एल अकाउंट में डेबिट साइड में, ठीक है। और अगर ये तलपट में दे रखा है तो हम क्या करेंगे, तो हम केवल पी एंड एल में दिखाएंगे, बैलेंस शीट में इसको डेटर्स में से घटाकर नहीं दिखाएंगे। ये क्लियर हो गया होगा, है ना। अब इसकी एडजस्टमेंट की एंट्री की बात कर लेते हैं। तो इसकी जो एडजस्टमेंट की एंट्री होगी वो होगी debtors account debit to debtors account, ठीक है। ये हमारी एडजस्टमेंट की एंट्री हो जाएगी, ठीक। इसको लिखने का तरीका वही है जैसे मैंने आपको पहले बताया था। बैलेंस शीट की असेट साइड में हमने डेटर्स लिखे होंगे, जितनी भी उनकी अमाउंट होगी उसको हम अंदर ही लिख लेंगे, बाहर साइड में नहीं लिखेंगे। जो कि अमाउंट का कॉलम होता है वहाँ नहीं लिखेंगे, अंदर लिखेंगे और उसमें से हम माइनस कर देंगे हमारे बैड डेट्स को, माइनस कर देंगे और जो भी इसका आंसर आएगा उसको हम फिर यहाँ फाइनल यहाँ लिखेंगे, ठीक है, अमाउंट के कॉलम में। ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। तो आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। अभी बहुत सी समायोजन रह गए हैं, उनको आगे पढ़ेंगे, तो बहुत ज़्यादा भी नहीं है, आई थिंक दो वीडियोस और बनाने पड़ेंगे, उसमें ये पूरा हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। आज के video में जितना हमने पढ़ा है मुझे लगता है समझ में आया होगा, इंटरेस्टिंग रहा होगा। Thank you.